राजीव, मैं आती हूँ जल्दी से। आनंद दुबे जी से भी मैं एक जवाब, सवाल का जवाब लेती हूँ, काफी देर से इंतजार कर रहे हैं। आनंद दुबे जी, अजीत पवार कह रहे हैं कि संजय राउत पार्टी का प्रवक्ता ना बने।
विपनेश जी नमस्कार। देखिए, संजय राउत साहब अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं, अजीत दादा अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं। हम तीन पार्टियों ने अलग-अलग विचारधारा होने के बाद भी महाविकास आघाड़ी बनाई, ढाई साल सरकार चलाई और एक मजबूत विपक्ष बन के उभरे हैं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि एक पार्टी ने दूसरी पार्टी में विलय कर लिया है, ऐसा बिल्कुल नहीं। चाहे अडानी का मामला हो, चाहे और कोई मामला हो, हो सकता है उस पर हमारी राय अलग-अलग हो सकती है, लेकिन इसका कतई अर्थ यह न निकाला जाए कि संजय राउत साहब और अजीत पवार एक दूसरे के दुश्मन बन गए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। राजनीति में कुछ भी संभावना हो सकती है, असंभावनाएं हो सकती हैं। हम लोग इस समय जो प्रयास कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी को रोकने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, हमारा परिवार बड़ा है, हमारा कुनबा बड़ा है, नोकझोंक भी होती रहती है, हंसी मजाक भी होते रहता है, खुशी गम भी होते रहते हैं। अब ये हो गई एक बात। जो आपका सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है कि शरद पवार साहब से मिलने अडानी पहुंचे। आपको याद होगा कि शरद पवार साहब समय-समय पर अडानी की तारीफ भी करते आए हैं। चिमन भाई पटेल का उदाहरण देते हुए आए हैं। एक रेलवे पर काम करने वाला व्यक्ति इतना बड़ा व्यापारी बन गया है, वो भी बोलते आए हैं। शिवसेना के पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे जी से भी कुछ महीने पहले अडानी मिलने आए थे। तो राजनीति में जब पार्टियां अलग-अलग विचारधाराओं की होती हैं, उनके नेता अलग-अलग होते हैं, तो स्वाभाविक सी बात है सब अपना झंडा बुलंद करेंगे, सब अलग-अलग राह भी चलेंगे। लेकिन इसका यह अर्थ नहीं कि वो एक मंच पे नहीं आ सकते। जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी 25 दलों को लेकर सरकार बना सकते हैं, तब तो ये कोई सवाल नहीं पूछता कि भाई एनडीए में इतना बड़ा कुनबा है, अलग-अलग विचारधारा के लोग एक मंच पे आए। वैसे ही जब हमारी महाविकास आघाड़ी बनी है तो स्वाभाविक सी बात है कि सब अलग है, लेकिन एक मंच पे आते हैं। अब राजनीति वर्तमान में जी जाती है, राजनीति में अतीत और भविष्य पर केवल चर्चा हो सकती है। यदि आज वर्तमान की बात करें तो मैं कहता हूं, मैं आश्वस्त करता हूं, सब कुछ ठीक है, महाविकास आघाड़ी एकदम स्वस्थ है, मजबूत है। कल क्या होगा ये न आप बता सकती हैं, न मैं बता सकता हूं, न राजीव जी बता सकते।
जी। हम्म।
हम लोग अनुमान लगा सकते, अनुमान तो अनुमान तो कुछ भी हो सकता है। कभी बहुत तेज बारिश होने की संभावना होती है, लेकिन बारिश नहीं होती, बादल आ जाते हैं। कभी सूखा पड़ने की बात होती है, लेकिन वहां झमझम बारिश हो जाती है। तो राजनीति केवल वर्तमान में जी जाती है। ठीक है, सबके सारे बुद्धिमान लोग हैं, सब अपनी अपनी बात कह रहे हैं, हम लोग सुन भी रहे हैं, लेकिन आज वर्तमान में सब कुछ ठीक ठाक है और इसमें कोई दो राय नहीं है।
ठीक है, ओके, आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।